जिन्दगी की राह में कहीं खो गया है इंसान मन्जल मिल जाएगी जरा खुद को तो पहचान हौसलों को कर भुलन पूरे होंगे अर्मान उचे हों विचान मुश्किलों में हो मुस्कान राजयोग के राज को जान जिन्दगी बने आसान जिन्दगी बने आसान जिन्दगी बने असान नमस्कार, ओम शांती, आपका हमार इस्यो जिन्दगी बने असान में स्वागत है दोस्तों हमने काफी चर्चा करिये सक्सेस के ओपर आईए इसी के ओपर हम कुछ और बाते करते हैं हमारे साथ हैं Dr. Girish Patel A very warm welcome to you sir ओम शांती हमने कहीं हाबिट्स के बार में बात करी जो हमारे अंदर होनी चाहिए for a successful life कहीं ऐसी चीजे जो हमें develop करनी चाहिए अपने अंदर for a successful life अब ऐसी और भी कुछ बाते हैं जिनसे हम थोड़ा सा motivate होए या कुछ ऐसी चीजे जो हमें अपने अंदर implement करें ताकि हमें जो effect है जिसे हमने बात करी थी कि cosmic energy से हम जब communicate करते हैं तो जो हम एक positive thought देते हैं तो वापस आता है similarly ऐसी कुछ चीज है जो कि हम करें अपनी life में कि हमें उसका effect भी positive आए एक चीजे यह हो सकती है कि हम कुछ चाहते है लाइफ में है मुझे कुछ achieve करना है परंतु रही बार हम वही सुचती कि मुझे achieve करना है मुझे करना है उसके बदले औरों के जो goals है उनको भी वहाँ पहुंचने में आप मदद करो तो वह भी आपको अपने goals में पहुंचने में मदद करेंगे इसके लाइसा कहते हैं कि अगर आपको successful होना है तो जो आप अपने लिए अपेक्षा रखते हैं वही औरों को helpful हो कि जो और अपनी अपेक्षा है रख रहे हैं उसको fulfill करने में कहीं आप मदद रूप हो जाओ तो आपको बहुत बड़ा सहीयोग देंगे cosmic energy भी देंगी जो आपने कहा उल्टाव व्यक्ती भी आपको सहीयोग देगा कि आप अपने goal तक फिर पहुंच जाएंगे तो इसमें कौन सी ऐसी बाते हैं जो आप समझते हैं कि वी शूद गिफ पीपल जैसे ना कहीं बार लोग कहते हैं जैसे Mother Teresa थे She used to give unconditional love जाके लोगों को खाना खिलाना and she was in she was a big philanthropic person तो अगर हम इसी के बार में बात करें तो how do we you know perceive this हमें क्या लोगों को देना जाहिए कि हमारे को भी effect ना हो because I am sure हम इतना जादा अपनी एक competitive life में तो नहीं कर पाते हैं कि हम दूसरों का जादा ध्यान रखें usually people are very you know I would not say self-centered but they are very much self-oriented कि वो अपने बारे में पहले सोचते हैं तो ऐसी क्या चीज़े हैं जो हम अपनी life में implement करें दूसरों को भी दे कि हम भी fulfilled रहें और दूसरे भी देखो अब इसमें शिवानी आपने दो तीन प्रश्न पूश्ण पूश्टा है जैसे भी Mother Teresa का आपने बात कि तो उन्होंने सत्मुच भले और गोल था या नहीं पता नहीं पर तुनोंने वो किया उनको परमात्मा के नस्दीक जाना था है उनका तेक्चुल यो स्पृिच्छल डवलप्न था वो अपनी नंस को भी कहते थे कि आप जो सेवा करते हैं उसकी ज्यादा प्रेयर करो तुमको ज्यादा से ज्यादा टाइम प्रेयर में देना है फिर सेवा तो उनका गोल वह था कि भी परमात्मा के करीब जाना है तो जब उन्होंने लोगों को प्यार दिया तो उनको प्यार मिला और वो परमात्मा के नस्दीक जा पाए सेकंड बात जो आपने कही है कि कॉम्पीटीटर को मैं नहीं बोलता हूँ कि भी कॉम्पीटीटर को हेल्प करो कि अपने गोल में पहुँच जाए पर उन्तो जो आपकी टीम है आपकी जो टीम है आपका लक्षा एक है तीम मेंबर्स का लक्षा थोड़ा सा डिफरेंट हो सकता है तो उन फुल्फील करने में आप मदद रूप हो तो अगर मैनेजिंग डायरेक्टर वहां उनको हेल्फुल होता है उनका गोल फुल्फील करने में तो वो लोग इनका गोल फुल्फील करने में पूर्या अपनी नाखुन का जोर लगा देगे और वो गोल फिर उनका फुल्फील हो जाएगा तब यह और नेगेटिव सोचना नहीं है जितना भी, डिफरेंट डिफरेंट वे में हम उनको मदद रूप हो सकते हैं लेकिन कहीं बार ऐसा मैंने देखा है कि अगर हम लोकों को आगे करेंगे जैसे कहीं बार ओगनाइजेशन में में देखती हूँ जो एक मैनेजर होता है या बॉस होता है वो थोड़ा इनसे क्योर हो जाता है उसको लगता है कि अगर मेरे जो नीचे लोग हैं वो मुझसे आगे निकल गए तो मेरे को तो कोई नहीं पूछेगा तो वो आगे उनको बढ़ना ही नहीं देते अगर आप सचमुच थोड़े कैपेबल है आपके पास टैलेंट से है आपके पास स्कील्स है तो यह सोचना जरूरी नहीं है यह प्रैक्टिकली हो सकते है कि व्यक्ति करने लगा परंतु क्योंकि आपके पास स्कील्स है आप और कुछ करेंगे और वह जिसको आपने मदद की चाहे वो बोले नहीं भी यह संभव है कि वो openly नहीं बोलेगा परंतु यह तो सुचेगा कि यह व्यक्ति मदद रूप था इसने मुझे support दिया तो उसके अच्छे vibration मिले उसके अच्छे vibration मिले तो आप अपना काम अच्छे से कर पाए तो आप अपने गोल में भी आगे बढ़ेंगे बट कहीं ना कहीं ऐसा नहीं होता कि insecurity आ जाती है क्योंकि यह तो मैंने देखा है तो insecurity का बाती है कि जब आप इतने capable नहीं हो आपके पास जो क्षमताएं है वह नहीं है तब आपको insecurity आती है कि वही मेरी seat पर बैठ जाएगा फिर मैं कहां मतलब लोग इसकी वज़े से ना सिखाते ही नहीं है दूसरों को अगर मैं इसको काम थोड़ा सा भी बता दूंगा यह समझा दूंगा तिन इस person will overtake me मतलब मेरे सारा काम यह करने लगेगा तो मेरी तो कोई value नहीं रहेगी तो तो इस feeling को कैसे overcome करें कि एक तो आपने बताया कि थी कि आप में अपनी capability होनी तो और भी कुछ आपको लगता है कि feeling यह thought हमें रखना चाहिए अपने अंदर, so that we can grow forward, teach our people, team. एक तो यह कि हमारा overall goal है कि भी company के objectives है, मेरे team के objectives fulfill हो, मेरे personal objectives important नहीं है, तो ने team के objectives fulfill हो गए, चाहे वो थोड़ा आगे बढ़ा, और मैं भी अपनी जगा पर हूँ ही हूँ, मैंने तो practical अनुभव में ऐसा देखा है, कि वो व्यक्ति आपको कहीं और कोई तरीके से helpful हो अगर हम उसको यह काम थोड़ा सिखा देंगे, तो हमारे पस time होगा to develop ourselves for a newer venture, क्योंकि अगर हम उसी चीज को कर रहे हैं चार साल से, और हम काम को कहीं और delegate कर दें, तो हो सकते है कि हमारे पस time हो, to actually learn something new, and grow to a new level, पर्फेक्ट, तो हम उसी महीं फसे रहेंगे, तो instead of insecurity, we should be hoping for new opportunities, तो जिसे आपने हमने बात करें कि giving nature होनी चाहिए, तो इस पे मेरा question यह है कि हम ऐसा क्या give करें, what should we give to people, तो आपने का you should give what you deserve, or what you think you deserve, so what are the things which you feel कि हमें लोगों को देनी चाहिए, चाहिए मेरे colleagues हो, यह हमारे office में subordinates हो, team members हो, यह बहुत कुछ हो सकता है, जिसे भी उ support दिया कहीं है, उनको अपने knowledge दिया, और कुछ उनको wisdom चाहिए, तो वो दी, उनके कुछ अपने personal problems है, emotional problems है, तो उसको solve करने में आपने उनको support दिया, तो यह सब क्या करेगा, कि उनके अपने जो goals है उसको वो ठीक से meet कर पाएंगे, और वो कर पाएंगे, तो फिर उमंग से आपके लिए काम करेंगे, और आप भी अपने goal से ना वहां तक पहुच पाएंगे, और इसके लिए एक जो factor बहुत ज़रूरी है, वो है empathy, बहुत important है यह तो, empathy क्या है, कि उनके perspective में आप देखो, उनके perspective से सोचो, उनके shoes में रह के समझो, कि उनके shoes में पहर रखो, तब आपको पता चलेगा, तो वैसे जब व्यक्ति सोचने लगता है, तो automatic को ज़्यादा supportive हो सकता है, उनको नहीं ज़्यादा helpful हो सकता है, और फिर दोनों में क्या win-win situation बनेगी, और win-win situation बनेगी, तो maholy पुर अच्छा होगा, यह तो कहीं बार क्योंते है, लूज-win situation हम चाहत है, वो कभी भी possible नहीं है, अगर हो भी जाए, तो आप दुसरों को दुखी करके कुछ कर रहे हैं, तो उसका भी तो कोई ज़्यादा नहीं है, बल्कुर, और I think कहीं बार companies में जैसे आपने भी support की बात करी, कहीं बार क्या होता है, जो मुझे feel होता है, taunt मारना, sarcasm की, तो negative से उल्टा ही बोलेंगे, और I somehow feel people leave bosses rather than companies, अगर आप उनको वो support और वो care नहीं देंगे, तो they will feel कि यार यहाँ पे तो कामी नहीं कर सकते, peace of mind नहीं है, उल्टा हो तो डर के मारे करें, समझो ना कि आपने को सार्कस्टिक ली बोल दिया, तो कर भी रहे, तो डर डर के कर रहे कि अभी कोई negative comment आने वाली है, negative comment आने वाली है, और तो उल्टा वो अच्छे से नहीं कर रहा है, वो अपना 100% वहाँ पर दे नहीं रहा है, उल्टा वो expect कर रहा है कि कुछ तो negative होने वाला है, तो I think अगर हम इतनी negative energy डालेंगे, तो result भी फिर negative भी आता है, तो यहाँ ही वो अपने goals छोटे हो सकते हैं, पर उसमें आप उनके मदद रूप हो जाओ, तो ultimately आपके higher goals भी achieve हो जाएंगे, और एक चीज़ जो मुझे लगती है, आपने से भी बताया कि we must give them empathy, empathy के साथ-साथ respect, जो कि मैं देखती हूं कि लोगों को हम देते नहीं है, हम respect कही ना कही एक value ज चोटा सा example, जैसे इसमें कोट करती हूं, आप रेस्टराउन में जाते हैं, खाना खाने, इवन अगर आप वेटर को भी जब बुला रहे हैं, तो भी आप जब बुला रहे हैं, वो बुलाने का तरीका भी कहीं लोगों का बहुत अजीव होता है, कि अरे सुनो मेरी बात, य होते हैं, स्टार्टिंग लेवल पे, उनके लिए भी हमारी जो रिस्पेक्ट है, अगर हम वो नहीं देंगे, तो इसका रेपरकर्शन बहुत जादा हो जाता है, तो आपका काम बहुत अच्छी तर से करेंगे, अर्था कि आपके प्रब्लेम साल होगे, तो आपके प्रब् करते दिनादा और लीफिर हमारे, करेंगे ना सफाइ मुने भी जाके। वे भी साफ करेंगे, तो ने इसका कम हो गया उसको रेलैक्सेशन налаж Ubler करेंगे 송रेगे, तो सारा आपके तो भाईजी, इसके साथ एक spiritual, जो हम बात करते हैं, giving spiritual knowledge, या spiritual support, जैसे कही बारना मैंने देखा है, companies, they are just concentrating on building skills, building people, information दो, knowledge दो, training कराओ, develop करो, learning कराओ, capabilities बिल करो, लेकिन at the end of the day, what about the spiritual growth of a person? और अब जब यहाँ पर हम spiritual growth करते हैं, तो हम कोई religious growth नहीं बोल रहा है, इसका मतलब यह कि भी उंदर से डेवलाप हो रहा है, जो नहीं, medical में भी डेफिनेशन नहीं, World Health Organization नहीं डेफिनेशन दिया है, कि what is spiritual health, something untangible, कि भी जिसको हम मेजर नहीं कर सकते हैं, ऐसे उपर से उसमझेशन, तो वहां पर आपको उनको help करना है, और वो different way में हो सकते हैं, एक अच्छे सी मुस्कान भी वो व्यक्ति के अंदर वो घृत को ला सकती है, उसके प्रती अच्छे vibration देना, उसमें भी उसके अंदर उस प्रकार की घृत हैना, वो हो सकती है, जरूरी नहीं है, कि आप बैठके उसको कुछ अध्यात्मी ज्यान दे रहे हैं, तब भी वो automatic वैसे develop होगा, और सबसे important क्या पता है, कि आप खुद करो, यभी ना कुछ दिद पहले मैं सोच रहा था, कि जो हमारे school के principal थे, रियली, He is God for me, in fact, और मैं यह सोच रहा था कि उन्होंने क्या सिखाया, उन्होंने कहीं हमारे subjects लिये, पर उन्तो वो मुझे याद नहीं है, कि उन्होंने उस subject में सिखाया क्या, पर उन्तो मुझे उनकी behavior याद है, कितने punctual होते थे, टाइम पर आ जाते थे, परफेक्ट थे अपना जो भी, बले, simple एक्ति था, उन्होंने अपने value में perfect था, और कहीं बार हम लोग गल्तिया करते थे, हम शरारत करते थे, तो भी पनिश्मेंट हमको नहीं देते थे, खुद को पनिश्मेंट देते थे, कोई कहीं कि अभी इस दुनिया में नहीं चलेगा, पर उन्तु मैं समझता हूं, आज भी चलेगा, इसी सा, I think, मुझे एक और चीज़ यादा थे, giving के time, कि we should be very much giving towards people where forgiveness is concerned, we should forgive more, and I think, जितनी power forgiveness में है, उतनी punishment में नहीं, में बिल्कुल नहीं, a person can change because of forgiveness, 100% अचा भाईची मुझे एक चीज़ और लगते है, कि ठीक है हम लोग बहुत career oriented है, ambitious हैं आज की life में, हम चाहते हैं कि हम कुछ achieve करें, इस दुरान how does giving help, what can be given, how does it help us, true true true, जितना थोड़ा से deeper level पर समझना पड़ेगा, एक मनो विज्ञान का नियम है, जिसमे spirituality भी है, कि जब हम अपने लिए सूख को ढूंडते हैं, तो सूख हमारे से दूर भागता है, पर जब औरों के लिए सूख को ढूंडते हैं, तो सूख हमारे करीब आता है, वही सक्सेस में भी कह सकते हैं, कि हम अपने लिए सक्सेस को ढूंडते हैं, सक्सेस दूर भागती, जब आप औरों के लिए सक्सेस को ढूंडते हैं, सक्सेस आपके करीब आती है, बट हम आर पस इतना टाइम ही का होता है, करना ही पड़ेगा ने तो आपको कभी हो मिलेगा ही नहीं आप स्वार्थी हो करके टेंशन में जिएंगे लेकिन प्रैक्टिकली नहीं होगा क्या दुनिया इसी है कि जो जब सारी टीम मदद करें तब ही आप कुछ एचीव कर पाते हैं इस तुढें एसी सवाःट सटिम सब्सक्राशहूरत यह रीखिर के मद लेकिन अच्छीष है ने जो Oscar कि प्रनिया जेके अगर θα लोगं को दे सकते हैं कितना को को पिल कर स inflamm को फिई ओव दय कर सकते सकते हैं पीपली ओई रोगंश रवम्स रिम्ह laughs and and it will actually get us back some positive result. Thank you so much. Thanks. Om Shanti. So, dosto, aaj हमने बात करी, it is not always that we should take from people. Try to give people more. आप जितना देंगे, उतना ही आपके पास जो result आएगा वापस, वो पॉस्टिव आएगा. And that will definitely help you in being a successful person in life. हमार सथ बने रही है, ऐसी ही कुछ topics पे हम चर्चा करते रहेंगे. ओम शान्ती. मुश्किले मिटे जाएगी, ओ चेहरों पर मुस्कार. ओ चेहरों पर मुस्कार. राज योग के तु राज को जाँ, जिन्दगी बने असान्. जिन्दगी बने असान्. जिन्दगी बने असान्. अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें. जिन्दगी बने असान्. ब्रह्मा कुमारी जिन्दगी बने असान्. अधिक जान्तिवन अभूरोड. तेरे रुहानी नै, ओ बाबा तेरे रुहानी नै. दिल को सुकूर देते हैं तेरे रुहानी नै, ओ बाबा तेरे रुहानी नै. जब भी देखू इन नैनों में, बात नहीं कह देते हैं तेरे रुहानी नै. ओ बाबा तेरे रुहानी नै. सागर से गहरे नैन तेरे रुहानी नै. ओ बाबा जो भी देखे इन में वही खो जाता. सागर से गहरे नैन तेरे ओ बाबा. जो भी देखे इन में वही खो जाता. अनमोल खजाने पाता. इस सागर में जो डूब जाते पार वही हो जाते नै. तेरे रुहानी नै ओ बाबा तेरे रुहानी नै. तेरे रुहानी नै ओ बाबा तेरे रुहानी नै. प्यारी प्यारी मुस्कान न्यारी दिल को लुभाए जाती है. बोल तुम्हारे कितने प्यारे अंतर मन छू जाते है. जब तक न देखूं सूरत तेहारी. आता नहीं इस दिल को चै तेरे रुहानी नै. ओ बाबा तेरे रुहानी नै. नील गगन के जरोखों से, हो देखते रहते बाहं पसारे प्यार लिये मीठे बाबा यही कहते. आओ प्यारो साथ चले, आओ प्यारो साथ चले. अपने वतन जहां मिठे हो बै तेरे रुहानी नै. ओ बाबा तेरे रुहानी नै. साथ रहूं तेरे पास रहूं मैं, तुझसे ही बैठों खाओं। दूर कभी ना हो तू नजर से तेरे ही रंग रंग जाओं। ना दूर होंगे अब ना कभी ना बाबा मेरे तेरे नैनों से नै. तेरे रुहानी नै. ओ बाबा तेरे रुहानी नै. तेरे रुहानी नै. ओ बाबा तेरे रुहानी नै. कर दो दूर हो तेरे रुहानी नै.